यार जब से लॉकडाउन के बार उत्रागन शिफ्ट वहो ना बस मन यही करता है कि कहीं दूर पहाडों में एक घर हो और मेरे पास मेरी कार हो और उसमें बैठे मेरे पुराने सारे यार हो और कार की डिगगीव है हमारे जैक भाई का गिटार हो और ऐसे ही घुमते फिरते गाते गाते यारों की यारी में जन्तिगी बस यूही गुजर जाए हाई गाईस मेरे नाम इमानशुय है और मैं आपे के तरह एक सिंपल सा बंदा जो फुल टाइम जॉब के साथ साथ ट्रावल कर रहा है और लॉक्डाउन के बाद मैं उत्रागंट शिफ्ट हो गया था और जब से मैं उत्रागंट शिफ्ट हुआ हूँ तब से मैं यहां लोकल एक्स्पोर कर रहा हूं और इसी बीच मैंने काफी सारे विलिजेश एक्स्पोर कर रहे हैं जैसे कि अंगोट विलेच और अलमोडा गया था मैं मुक्तेश्वर गया था और आज मैं हूँ सत्खोल विलेज और यहां मैं आज एक्स्टोर करने वाला हूँ लूकल साइट सिंग वगेरा तो इन सारी विलेजिस की अगर आपको वीडियो देखनी हो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा तो आज फिला पर आज वाली है तो इस वीडियो को लास तक देखते रहें सथकोल विलेज आने के लिए आपको सबसे पहले हलवानी आना पड़ेगा और हलवानी आने के लिए बहुत सारी सुविधाय अल्लेडी अवेलेबल है जैसे कि बस और ट्रेंस अवेलेबल है और जब वहां हलवा करें तो दूसरा ओप्शन आप टैक्सी के तुरुआ सकते हो जिसमें आपको धायाजार रुपर के असपस पड़ेगा विकॉस जो इसकी डिस्टेंस है हलवानी से यहां तक की 75 किलोमेटर के असपस असपस है अगर अपनी काड़ी से आ रहे हो तो आपको 2,5 गंटा लग ज जुषने के साथ से और देखिए कितना अमेजिंग लग रहा है अच्छे खास तरीक से इसको डेकोरीट किया हुआ है और यहां पर बैट गया है अपको डिफरेंट भाई देखने को मिलने वाली है और यहां पर भुखारी भी लगाई हुई है जाड़ों में अगर बहर बर अगर भाई तो यह मोविद भाई है यहां पर केर टेकर हैं पूरे इस यह मैनेज करते हैं सारा तो अभी हमको यहां के रूम्स पगरा दिखा रहे हैं तो मुर्ण भाई चलिए रूम देखके आते हैं तो गई एक रूम तो इनका यह वाला है जो सबसे टॉप में है जो मु अगर आप बड़ी फैमिली के साथ आ रहे हो तो मुझे यह वाला रूम काफी इंट्रेस्टिंग लगा को सामने एक तो काफी ज्यादा स्पेस है और प्लस अंदर अगर आप जाओ गए रूम के तो रूम भी काफी अच्छा है स्पेसियस है मतलब यहां आपको इतना सोफा स्पेसियस है तो आप अगर सोच रहे हो कि फैमिली के साथ आओ अपनी तो यह रूम पैस्ट होने वाला मेरे साब से तो चलिए अब मैं आपको अपना रूम भी दिखा जेता हूं और यह है काइस मेरा रूम छोटा सा क्यूट सा यह रहो तो बेसिकली एक बन देक लिए मैं काफी सही लगा यह रूम और यहां तो चुटी चुटी कुर्सिया दी है क्यूट सी मतलब जैसा रूम है ना वैसी चुटी चीज रखी हुई है छोटा साइड में टेबल दियावा है मतलब मुझे काफी अच्छा लगा है मतलब अगर मैं रहना चाता हूं आप एक हाथ कहीं भी आप भूम सकते हो प्लस जाइनिंग अरिया भी अच्छा है तो विल्याल अभी मैंने अपना समान अगरा सेटल कर दिया है तो फ्रेशन अप हो जाता हूं और तो फिर आगे हम लोग क्या करेंगे थोड़ा बहुत यहां की चीज़े एक्स बोर करेंगे बतारते है क जहां से विव पॉइंट काफी अच्छा है और एक और उपर टॉप फिल विव पॉइंट है जहां पर आप जा सकते हैं हो सकता है मुहां कल जाए अलली मॉर्निंग ताकि अलली मॉर्निंग का व्यूव हम ले और तो इसके बाद हम जाएंगे टेम्ट पहला लँच पगारा जाएंगे। अलली मॉर्निंग आलू जीरा की सब्जी और साथ में चावल, साथ में यहां पर जालीटृड गूपाट के दिया हुआ है और साथ ही साथ नापको आपको एप एपर सेनिटासर में मिल जाएंगा जो गी अच्छी बात है। आपको यहां पर दो तिन जगहा है गूमने की तो एक टैंपल है उपर और एक हिल टॉप एडिया है तो अभी दूनमे से किसी एक जगह जाएंगे शाहिए और स्की बाद साम को बॉनफायर भी होने वाला है तो काफी मज़ा आने वाला है साथ मेरे फ्रेंड भी मुझे मज़ा आने वाला है मतला आप वीडियो में बने रहे हैं एकदम लंच करने के बाद मैंने थोड़ा चाई कोफी पी थोड़ा साबना वीडियो का काम निप्टाया वीडियो अडिट करी आपने प्रानी वाली वीडियो देखी निए तो ज़रूर देखले लिंक मिल जाएग अब वेदर थोड़ा वाला है ना क्लावडी और धुंद वाला उतना जादा तो नहीं दिखेगा बर जितना भी दिखेगा थोड़ा एक वाक भी हो जाएगी और साथ-साथ में थोड़ा बहुत उपर हुआ भी खालेंगे और मस्त नजारे भी लेलेंगे तो वीडियो में यहां से आपको आधा किलोमेटर के अस पास पास पैदल है तो ठीक है थोड़ा बहुत ट्रैकिंग भी हो जाएगी द्रे द्रे चलते हैं और इविनिंग भी हो जाएगी जो आपको सामने में रोड देख रहे हैं यहां से उपपर चड़ गया है इस रस्ते से और यह ब्रु अगे की तरफ बढ़ रहे हैं एक दिक्कत ही होगी कि मैं यहां जैकिट लाना भूल गया और भीया बतारे कि शाम को थोड़ी सी थंडी हो जाती है तो अगर आप लोग आ रहे हैं तो एक हलका सा एक विंचिटर टाइप का रख लें क्योंकि यहां पर साम को बहुत जाला ठ घर केली है तो यह गाओं वालों का मंदिर होगा कि अभी कुछा अभी पुजारी मां अभी तो नहीं सकते कभी चब कभी जब आप कहां के रहने वाले हो कफ़णा रहने वाला हूं तो वैसे मेरे नाम दिणका नाव मेरा मनोज घाले क्या है बढ़ Tv अब यह अच्छा लगा आप से बात करके यह हम पहुझ गया है टॉब में यह हमारे सत्खुल शिवजी का मंदिर और मतलब यह गाउन अलो का टेम्पल है तो इसलिए भी फिर नहीं है जब कोई पुजा पाथ होती तभी आप पोचारी जी आते हैं और अगर आप आते हैं पर यह बहुत शांता बातावरन आपको देखने को मिलने वाला है साथी साथ में अगर आप जाड़ो के टाइम पर आते हो जैसे दिसंबर या नॉम्बर पर यहाँ पर आपको सामने पूरी हमाले संख्ला है साफ साफ दिखाई देगी तो अभी भीया बता रहे हैं कि आजकल जंगलों में आग लगी विए ना उसके इसे धुंद काफी जादा है तो इस वैसे अभी कुछ इतना क्लेट दिखनी रहा है पूरी आग लगी विए धुमा जल्ला नौ यह है सो गईस यह मंदिर ऐसा कि आप देखेंगे व्यू पॉइंट के साथ साथ आपको शिवजी के भी दर्सन हो रहे है और क्या चीए मतला जया बोले नात जया प्रभू सब्सक्राइब बढ़े बीचार गिक दो जया गुलनात हरवा यहां से विव एँ है यहां से दिखती है हमाले और यहां से दिखती है जो बहत बढ़िया इसामे आपका उपर बुटेशर यहारी इए कॉंचाला यह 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 तो चोटी में दिख रहे है तो दोस्तों देख लो यहां से मुक्तेशवर कितना नजदीक है अज लगरेंगें से प्रोल नुडऊंगा तो मुक्तेशवर तो पोची जाएगा मंदिर के अमने दर्सन कर लिया है और व्यू का भी आनन्द लिया हलांकि व्यू इतना साफ नहीं दिखा विकॉज अब जुन्द अनौल बट हमारा प्लाइन अभी बना है भाई साफ के साथ कि कल अल्ली मॉर्निंग आएंगे क्योंकि इनका कहने है कि अगर अल्ली आप दिखाए देगा तो इसलिए अभी आपने वापिस और वहां जाके मैं थोड़ा अपना देखता हूं रेस्वेस्ट कर लेता हूं कुछ विडियो एडिट करनी हो कर लेता हूं उसके वासे कल सुबह हम लोग जाएंगे दूसरे वाले टॉप और अगर मुका मिला तो इ तो इस और चला है तूं क्या पाया नहीं तूने मज़ आया है आप अच्छा गिटार गया तूं क्या हूं आप दूबडूब रहता हूं आखों में ते दीवाना बन गया हूं मैं जाहत में ते तूंबडूब रहता हूं आखों में तूंब दीवाना बन गया हूं मैं जाहत में तेरी और दिन गुजरते नहीं जाते खटी नहीं तकदीर से बाते बनती नहीं तो आजा जाएंगे पहरवा मन मोरा घबराए मन मेरा घबराए एसो गए परदेश पिया तूं एसो गए परदेश पिया तूं चैन हमें नहीं आए कर दो आए प्लाए जाम से बोले नहीं आए